हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे CS Course की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। इस वीडियो के थ्रू आपको पता चलेगा कि क्या होता है company secretary, कौन होता है company secretary, किन बच्चों को cs करना चाहिए, क्या-क्या आपके अंदर ट्रेट्स हैं, क्या-क्या आपके अंदर गुण होने चाहिए जो आप डिसाइड कर पाओ कि आपको cs करना चाहिए कि cs नहीं करना चाहिए। एक cs एवरेज में कमाता कितना है ये आपको पता चलेगा। और तो और मैं बताऊंगा कि अल्टीमेटली इस कोर्स को किया कैसे जा सकता है। मतलब अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको in and out company secretary के बारे में पूरी डिटेल्स पता चल जाएगी। तो सबसे पहले इस कोर्स का नाम है company secretary, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में cs बोलते हैं। ये कराने वाली कौन है? ये कराता है ICSI, institute of company secretaries of India. ये एक गवर्नमेंट बॉडी है। इस, इस कोर्स का कोई भी कॉलेज नहीं होता, कोई स्कूल नहीं होता, कोई एनरोलमेंट नहीं होता। ये पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया एक एक्ट है, कंपनी सेक्रेटरीज एक्ट, जिसके तहत एक बॉडी बनाई गई है आईसीएसआई, जो ये पूरे प्रोफेशन को चलाती है। आईसीएसआई ही वो बॉडी है जो क्या करती है, एग्जाम कंडक्ट कराती है, रिजल्ट्स देती है और डिसाइड करती है कि आप cs बन सकते हो कि नहीं बन सकते हो। एट द सेम टाइम यही वो बॉडी है जो डिग्रीज भी देती है और आपके प्रोफेशन की सारी चीज़ों को भी चलाती है। तो आईसीएसआई वो बॉडी है, ठीक है। ये जो एग्जाम, ये जो कोर्स है, ये तीन लेवल्स में होता है, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3। जो फर्स्ट लेवल होता है उसको सी एस डबल ई टी बोलते हैं, company secretary executive entrance test, level 1 होता है। दूसरा होता है level 2 C S executive, company secretary executive exam, और एक होता है cs प्रोफेशनल। जब तक आप इन तीनों लेवल को क्लियर नहीं कर लेते तब तक आप company secretary नहीं बन सकते हैं। तो आपको ये तीनों लेवल को क्लियर करना पड़ता है, C S double E T, C S executive and C S professional, ठीक है। क्या इस कोर्स को करने का कोई टाइम बाउंडेशन नहीं होता है, आप बस इसमें एनरोल कराएं। जब आप तीन लेवल क्लियर कर लेंगे तब आप इसको आप क्वालिफाइड company secretary कहलाने लगेंगे। अच्छा, सिर्फ एग्जाम क्लियर करने से नहीं होता, आपको किसी company secretary के अंडर पे आर्टिकलशिप भी करनी होती है। जैसे डॉक्टर को किसी बनने के लिए आपको किसी डॉक्टर के अंदर इंटर्नशिप करनी पड़ती है, लॉयर को लॉयर कंप्लीट करने के लिए किसी लॉ फर्म में इंटर्नशिप करनी पड़ती है। वैसे ही cs को अगर आपको cs बनना है तो आपको एक cs फर्म में इंटर्नशिप करनी पड़ती है बच्चों। तीसरी बात, अब किसको ये कोर्स ऑप्ट करना चाहिए? अगर आप लॉ फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, अगर आपको लीगल चीज़ों में मज़ा आता है, आप लॉ के एरिया में जाना चाहते हैं, लेकिन आप लॉयर नहीं बनना चाहते, आप कॉर्पोरेट लाइफ में जाना चाहते हैं, आप बिजनेस कमर्शियल लॉस पढ़ना चाहते हैं, आप वकालत नहीं करना चाहते, आप कोर्ट में जाके बहस नहीं करना चाहते, दलील नहीं रखना चाहते, लेकिन आप लॉ पढ़ना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट कोर्स है। क्योंकि यहाँ पे आप company secretary बन के एक बिजनेस में जितने भी कानून होते हैं वो सारे कानूनों को आप हैंडल करते हैं, वो आप कहलाते हैं company secretary, ठीक है क्या। तो जितने भी कानून है, जैसे मैं अगर एक कंपनी बना रहा हूं तो कंपनी एक्ट मुझ पे लगेगा, अगर मैं पार्टनरशिप बना रहा हूं तो मुझ पे पार्टनरशिप एक्ट लगेगा, ठीक है। मैं टैक्स भरता हूं तो मुझ पे इनकम टैक्स एक्ट लगता है, मैं जीएसटी भरता हूं तो मुझ पे जीएसटी एक्ट लगता है, मैं अगर एम्प्लॉयज रखता हूं तो मुझ पे लेबर लॉ लगता है।
अगर मैं और भी बहुत सारे कंपटीशन एक्ट लगता है मुझ पे, मुझ पे बहुत सारे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट लगता है, जमाने भर के मुझ पे कानून लगते हैं, ठीक है क्या। तो वो सारे कानूनों को कंप्लायंस करवाना, मैं धंधा करना जानता हूं, मैं दुकानदार हूं, लेकिन मैं ये सारे कानून नहीं जानता, तो मैं एक पर्सन रखता हूं जिसको company secretary बोलते हैं, जो सारे कानूनों को इंप्लीमेंट करवाता है। अच्छा, अब इस कोर्स का स्कोप कितना है? सबसे पहले तो अगर आप company secretary बनते हैं तो आप दो तरीके से काम कर सकते हैं, या तो आप किसी कंपनी में जाके जॉब करेंगे या तो आप अपनी प्रैक्टिस खोलेंगे। जैसे कोई डॉक्टर क्या करता है, या तो अपनी क्लिनिक खोलता है या तो किसी हॉस्पिटल में जाके जॉब करता है। उसी प्रकार से या तो आप प्रैक्टिस करेंगे, अपनी कोई फर्म खोल सकते हैं, या तो फिर आप क्या करेंगे, कहीं ना कहीं पे जाके किसी भी कंपनी के अंदर जॉब करेंगे। और मैं बता दूं, कोई भी कंपनी जिसका 10 करोड़ से ज़्यादा का पेड अप कैपिटल है उसको company secretary रखना कंपलसरी है। तो जितनी भी कंपनियां होंगी उनको company secretary रखना पड़ेगा। और आज के समय में कंपनी एक company secretary से काम नहीं चलता है, एक कंपनी में कई बार बहुत सारे company सेक्रेटरीज भी होते हैं जो पूरे लॉ कंप्लायंसेस को देख रहे होते हैं। जित जैसे जैसे कंपनी बड़ी होती जाती है cs का रोल भी बड़ा होता जाता है। तो आगे हमारा देश बढ़ेगा ही बढ़ेगा, हमारे देश की कंपनीज बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी, तो यहाँ पे company सेक्रेटरीज का रोल भी बहुत ज्यादा होने वाला है, ठीक है क्या। एक company secretary को कंपनी में केएमपी की पोजीशन मिलती है। केएमपी होता है बच्चों की मैनेजरियल पर्सन, तो वो टॉप कंपनी के डायरेक्टर, मतलब जो रिलायंस कंपनी के company secretary होंगे वो सीधे Mukesh Ambani director, MD director, CEO लोग के लेवल से जाके मीटिंग करते हैं और एकदम टॉप लेवल को वो रिपोर्ट करते हैं, है ना बच्चों। ये पूरा कोर्स होता है cs का। अच्छा, अगर आप लॉ कर रहे हैं, एडवोकेसी कर रहे हैं और साथ में cs कर लेंगे तो भी आपके लिए बहुत अच्छा है। ये दोनों कोर्स हैंड एंड हैंड चलते हैं। तो कोई इंसान अगर जिसके पास cs एंड लॉ की डिग्री पैरेलली होती है तो उसके लिए भी ये प्रोफेशन में बहुत अच्छा होता है बच्चों। तो अब आते हैं अपन कि इस कोर्स को करने में खर्चा कितना लगता है। बहुत ही सस्ता कोर्स है, आप 5 से 7 लाख रुपए में 3 से 4 साल में आपको लगेंगे, आप आराम से पूरा कोर्स कर लेंगे। ये भी मैं हायर साइड बोल रहा हूँ, इसमें आपकी बुक्स, मटेरियल, टेस्ट, पेपर, हर चीज़ का खर्चा मैंने जोड़ लिया। क्योंकि ये एक प्रोफेशन कोर्स है, इसका कोई कॉलेज नहीं होता, इसलिए कॉस्ट में बहुत कम पड़ता है। तो कोई बच्चा जो लॉ में इंटरेस्ट रखता है, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है, कम पैसों में अपने लिए एक अच्छी डिग्री चाहता है, तो वो cs कर सकता है बच्चों, ठीक है क्या। और भी अगर आपके कुछ सवाल हों कि cs का रोल क्या होता है उससे रिलेटेड, तो मैं और डिटेल वीडियो आपको बता दूंगा। इस वीडियो में शॉर्ट एंड क्रिस्प तरीके से मैंने सब चीज़ कवर करने की कोशिश करी कि आखिरकार cs होता क्या है, cs करता क्या है, cs कैसे काम करता है और किस किस को cs करना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको यहाँ तक में अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल।